नमस्ते जी, नमस्ते। क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत बढ़िया हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। तो राधे, जैसा कि आप जानते हैं, हम आपके शहरों में आपसे मिलने के लिए आ रहे हैं। ऑब्जेक्टिव एक ही होता है कि आपकी स्टडी में हम किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं जिससे कि आप एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म करके आ सकें। हमारा अगला डेस्टिनेशन है पुणे, और पुणे में मैं लगाने वाला हूं जीएसटी का एक मेला, सीए इंटरमीडिएट का एक मैराथन होने वाला है नाइनटीन्थ ऑफ मार्च सुबह आठ बजे प्रेस्टीज पॉइंट एकत्वम अकेडमी पुणे पर। इस मेले का हिस्सा आप जरूर जरूर बन रहे हैं। रंग बरसेगा उस दिन जिस दिन ये मेला लगने वाला है। तो जिन्होंने हमसे फेस टू फेस वहां पर क्लास ली है या नहीं ली है, सब बच्चे वहां पर आ सकते हैं। इसके लिए हमने कोई फीस भी नहीं रखी हुई है। और जहां तक सवाल है कंटेंट का, तो मैं मेरी बुक सीए इंटरमीडिएट पर कॉम्पैक्ट बुक आती है, उसका पीडीएफ आपको अवेलेबल करवा के दूंगा। एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म जरूर फिल कर दीजिएगा ताकि हम अकॉर्डिंगली आपके लिए वेन्यू तैयार कर सकें। और फॉर्म जितना जल्दी आप फिल करेंगे उतना हमारे लिए अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में फॉर्म का लिंक हम देकर चल रहे हैं आपको। पुणे से हमें पहले से ही प्यार मिलता रहा है, लेकिन पिछले छह महीनों में प्यार की बरसात हो रही है। अभी पीछे मैं दिसंबर 2022 में कंप्लीट करा के आया था एक सी इंटरमीडिएट का फेस टू फेस बैच, और आगे भी हमारा एक और बड़ा वाला फेस टू फेस बैच आने वाला है थर्टीएथ अप्रैल को सी इंटरमीडिएट जीएसटी का। तो इसके लिए, इतने प्यार के लिए मैं पुणे के स्टूडेंट का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। तो मिल रहे हैं जीएसटी के मेले में नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को। हाँ, एक बात की जानकारी और दे दूं मैं आपको, मैंने एग्जम्पशन स्कोरिंग 60 क्वेश्चंस तैयार किए हैं आपके लिए, जो मेरी वेबसाइट CA Rajkumar dot com के फ्री रिसोर्सेज में अवेलेबल हैं। 60 questions for intermediate, 60 questions for CA final हैं। ठीक है, और इनके जो क्वेश्चन आंसर के डिस्कशन वीडियोस हैं वो मैं सीए इंटरमीडिएट का एक चार घंटे का वीडियो यूट्यूब लाइव आके दे भी चुका हूं, और दूसरा वीडियो जो होगा आज शाम को, यानी कि फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को शाम को पांच बजे मैं दूसरा वीडियो उनका देकर कंप्लीट कर दूंगा। और सीए फाइनल के क्वेश्चन आंसर का जो डिस्कशन वीडियो है वो मैं आपको फिफ्टींथ ऑफ मार्च को शाम को पांच बजे देने वाला हूं। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much.